हे गाइस, स्वागत है आप सभी का the Master Saheb पे। दोस्तों, बहुत सारे हमारे साथियों ने जो हमारे चैनल के सब्सक्राइबर हैं या जो नहीं भी हैं, उनके कमेंट्स आए थे बहुत सारे के, जिनका कमेंट्स मैं यहाँ पे भी पेस्ट नहीं कर सकता हूँ या मतलब नहीं किया मैंने। तो उनका कमेंट्स था कि सर नैट्स वालों के लिए कब आएगी वैकेंसी, नैट्स वालों के लिए। तो मैंने उनको कहा था कि जब भी अपडेट आएगा तो आपको इसी चैनल पे मिलेगा। तो मैं अपने वादे के मुताबिक दोस्तों एक नैट्स की वैकेंसी आई है, वो भी Government Polytechnic में आया है, ठीक है। और Government Polytechnic Madhubani में आया है ये, जैसा कि आपने इसमें थंबनेल में देख लिया गया होगा, madhubani में। अब उसमें बात निकल के ये आ रही है कि इसमें जो डिप्लोमा की योग्यता रखने वाले लोग हैं, जो डिप्लोमा किए हुए हैं उनके लिए भी अपॉर्चुनिटी है, जो बीटेक किए हुए हैं उनके लिए अपॉर्चुनिटी है, और लाइब्रेरी का जो लाइब्रेरियन का जो बहाली आने वाला है उसमें शायद देर है, ठीक है। लाइब्रेरियन की जो बहाली बिहार में आने वाली थी उसमें अभी तक कोई अपडेट नहीं आ रहा है। पद तो स्वीकृत कर दिया गया है लेकिन अभी तक वो आया नहीं है। तो इसीलिए जिस कॉलेज में जहां जहां जरूरत है वो अपने जरूरत के हिसाब से गेस्ट लाइब्रेरियन का पोस्ट निकालना है। तो यहाँ पे लाइब्रेरियन का नेट्स के लिए जो है आपको आया है। जो भी लोग लाइब्रेरियन से किए हुए उनके लिए एक फायदा बहुत इंपॉर्टेंट है, मैं आपको बता देता हूं कि अगर आप ये ट्रेनिंग का कोर्स कर ले, मतलब ये जो आप पद जो है नेट ट्रेनिंग का अगर आपका हो जाता है, इसमें स्टाइपेंड तो आपको मिलेगा ही, तो इसका जो एक्सपीरियंस है ये एक्सपीरियंस आपको बहुत फायदा करेगा जब बहाली आएगी। ये जो एक्सपीरियंस है, हो सकता है कि एक्सपीरियंस के वहां पे रख दें, कैंडिडेट के एक्सपीरियंस पे कुछ नंबर दे दे, कुछ मार्क्स दे दे, कुछ ग्रेड दे दे या प्रीफरेंस दे दे, तो ये आपको लाइब्रेरियन में बहुत काम आएगा। तो जो लोग लाइब्रेरी साइंस से बीलिस किए हुए हैं या एमलिस किए हुए हैं वो जरूर से जरूर अप्लाई करेंगे, ठीक है। यहाँ पे बीलिस वालों के लिए है, ठीक है। अब इसमें क्या है, नेट्स ट्रेनी जो होता है, समझ लीजिए बात को, नेट्स ट्रेनी जो होता है वो फ्रेशर होता है, यानी कि 2000 अभी क्या चल रहा है, 24 चल रहा है, यानी कि 2021, 2022, 2023, इन तीनों साल में जो पास आउट हुए उनके लिए अपॉर्चुनिटी है। 24 वाले अभी पास आउट तो हो गए होंगे लेकिन उनका अभी रिजल्ट नहीं आया होगा, ठीक है, या अगर रिजल्ट आया होगा तो मार्कशीट नहीं मिला होगा, तो इसीलिए ये तीन साल जो है वो लेते हैं वो लोग, तीन साल मिनिमम। दूसरा चीज है कि इसमें अप्लाई करने के लिए आपको नेट्स जो है उसके लिए अप्रेंटिस, जो नेशनल अप्रेंटिस ट्रेनिंग वाला वेबसाइट है, उस वेबसाइट पे जाके आपको रजिस्टर करना पड़ेगा और वहां से आपको एक नेट्स आईडी मिलेगा, ठीक है। नेट्स आईडी, ये नेट्स आईडी जब तक आप लेके नहीं जाइएगा तब तक आपको वहां पे इंटरव्यू में नहीं, आपको मतलब वैलिड नहीं होगा। तो नेट्स आईडी कैसे बनाना है उसको आप एक बार देख लीजिए, है ना। तो अगर आपको दिक्कत हो रहा है तो कमेंट कीजिए, मैं नेट्स आईडी कैसे बनाया जाता है उस पर एक वीडियो आपके लिए बना दूंगा, ठीक है। अभी क्या है कि ये वैकेंसी में बहुत कम समय दिया गया है, तो इसीलिए इसको पहले आप देख लीजिए कि इसको कैसे करना है और इसके बारे में डिटेलिंग में पहले बता देता हूँ, फिर मैं आगे बात करता हूँ आपसे, ठीक है। और फर्दर डिटेल के लिए अगर आपको कोई दिक्कत है तो TELEGRAM CHANNEL मेरा है जिसका लिंक मैंने नीचे दे रखा है, उस TELEGRAM CHANNEL पे आप जाइए और अगर जो वीडियो है इस वीडियो के नीचे कमेंट कर दीजिएगा अगर इस डॉक्यूमेंट के लिए, तो मैं वहाँ TELEGRAM CHANNEL पे उस डॉक्यूमेंट को अपडेट कर दूंगा, ठीक है। बहुत सारे मेरे साथियों ने जो है कहा है तो मैंने वहां पे अपडेट कर दिया है। चलिए अब स्टार्ट करते हैं हमारा वीडियो। दोस्तों देखिए ये वैकेंसी आई है Government Polytechnic Madhubani में, जो कि Jhanjharpur में मौजूद है, ठीक है। जो लोग madhubani मिथिला के होंगे वो जानते होंगे Jhanjharpur को, ठीक है। अब इसमें क्या है, NATS TRAINEE का पद है। देखिए यहाँ पे सबसे पहला पद लाइब्रेरी साइंस का है। ये इसमें ग्रेजुएट इन लाइब्रेरी साइंस मांगा गया है, यानी कि बीलिस मांगा गया है। एक सीट है और पंद्रह हजार रुपया पर मंथ स्टाइपेंड आपको दिया जाएगा। दूसरा जो पद है यहाँ पे दोस्तों देख लीजिए, मैं आपको पद के बारे में पहले बता देता हूँ। दूसरा पद Civil इंजीनियरिंग के लिए, इसमें बीटेक मांगा गया है, एक पद है पंद्रह हजार मिलेगा। तीसरा पद कंप्यूटर एंड साइंस इंजीनियरिंग के लिए बीटेक वालों के लिए है, एक पद है पंद्रह हजार मिलेगा। और कंप्यूटर साइंस डिप्लोमा से अगर आपने कर रखा है, डिप्लोमा कर रखा है, उसके लिए भी एक पद, इसके लिए दस दस हजार मिलेगा, ठीक है। और Electrical Engineering से अगर डिप्लोमा कर रखा है, एक पद है दस हजार रुपये मिलेगा। और इलेक्ट्रॉनिक्स से कर रखा है डिप्लोमा तो आपको एक पद है दस हजार मिलेगा। तो बेसिकली है कि जो डिप्लोमा कर रखे हैं, डिप्लोमा वाले को दस हजार दिया जा रहा है, बीटेक वाले को पंद्रह हजार दिया जा रहा है, और जो बीलिस में है उनको भी पंद्रह हजार दिया जा रहा है। तो ये तो बात हो गई हमारे branch, department, qualification, number of vacancy और स्टाइपेंड के बारे में। अब इंटरव्यू कब होना है उसको देख लीजिए, आपको किन से बात करना होगा अगर कोई दिक्कत हो वो सारी जानकारी मैं बताता हूं। तो कैंडिडेट को जो है इंटरव्यू देना आठ जुलाई को, बहुत कम समय है, आठ जुलाई को आपको इंटरव्यू देना है। और रिपोर्टिंग टाइम ग्यारह बजे रखा गया है। वेन्यू है Government Polytechnic Madhubani में, Araria Sangram, तुलप, Tulapatganj, Jhanjharpur, ठीक है। कॉन्टेक्ट पर्सन है मिस्टर तसगीर एहसान, मिस्टर तसगीर एहसान जो है वो कॉन्टेक्ट पर्सन है, उनका मोबाइल नंबर यहाँ पे दिया हुआ है। तो अगर आपको इस वैकेंसी से अगर लगता है कि फेक है या कोई दिक्कत आ रही है तो इस नंबर पे आप कॉन्टेक्ट कर लीजिए। अब इंपॉर्टेंट जो है, इंपॉर्टेंट चीज समझ लीजिए। इंपॉर्टेंट चीज ये है कि हर स्टूडेंट के पास मैंडेटरी जो है नेट्स स्टूडेंट आईडी होना चाहिए, जो मैंने बताया कि आप नेट्स पे जाके कर सकते हैं। डॉक्यूमेंट्स पे समझ लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट है। डॉक्यूमेंट में आपको सीवी लेके जाना है, जिसमें आप जिसको आप रिज्यूम भी बोलते हैं। एक सेट जेरोक्स करना आपको सारे एकेडमिक सर्टिफिकेट का, और रिजर्वेशन सर्टिफिकेट। अगर आप बिहार के रहने वाले, मैं बताऊंगा कि रिजर्वेशन के लिए आपको कौन-कौन सर्टिफिकेट चाहिए, आप वीडियो को अंत तक देखिए। वैलिड आईडी प्रूफ और ओरिजिनल डॉक्यूमेंट ऑफ वेरिफिकेशन, ठीक है। कैंडिडेट जो है पास आउट होना चाहिए डिग्री या डिप्लोमा लास्ट थ्री ईयर, मैंने वही बताया है, दो हज़ार इक्कीस, दो हज़ार बाईस, दो हज़ार तेईस, इन तीन सालों में अगर आप पास आउट है तो आप जा सकते हैं। इंटरव्यू जो है आपको टी ए डी आपको नहीं मिलेगा इंटरव्यू देने के लिए, ठीक है। ये बात हो गई एडवर्टीजमेंट की। अब आइए प्रिंसिपल साहब के लेटर पे चलते हैं। ये प्रिंसिपल साहब का लेटर है, मिस्टर शंभू कांत झा प्रिंसिपल है वहाँ के, उनका भी मोबाइल नंबर यहाँ पे दिया हुआ है, उनका ईमेल आईडी यहाँ पे दिया हुआ है, ये ऑफिस का फोन नंबर दिया हुआ है, सारी डिटेल मैं बता देता हूँ।
और जो चीज़ें मैंने अभी पढ़ी हैं वो सारा डिटेल यहाँ पे देखिए दिया हुआ है। उसी तरीके से लाइब्रेरी साइंस सारी डिटेल दी हुई है। प्रिंसिपल साहब के लेटर से जो निकला है, डेट देख लीजिए आठ सात दो हज़ार चौबीस का है, रिपोर्टिंग टाइम ग्यारह बजे है। और यहाँ पे प्रिंसिपल सर का साइन है, देख लीजिए पाँच छः दो हज़ार चौबीस का साइन किया हुआ है। सोचिए कि ये कब दिया गया था और ये एडवर्टीजमेंट कब आ रहा है, ठीक है। तो Madhubani का है, प्रिंसिपल सर का यहाँ पे साइन है, मोहर दोनों किया हुआ है। अब आइए डॉक्यूमेंट्स की मैं बात कर लेता हूँ। यहाँ पे इसी साइड में मैं डॉक्यूमेंट बताता हूँ कि आपको कौन कौन डॉक्यूमेंट्स लेके जाना है। यहाँ देखिए दोस्तों, डॉक्यूमेंट्स की बात करिए, मैं ओरिजिनल की बात कर रहा हूँ पहले, उसके बाद जेरोक्स बताऊंगा। एक सीवी होना चाहिए आपका, यानी कि करिकुलम वाइट है, जिसको आप रिज्यूम भी बोलते हैं, ठीक है, रिज्यूम होना चाहिए। दूसरा आपका आधार कार्ड जो कि वैलिड आईडी है, या वोटर आईडी अगर आप है तो, या पासपोर्ट, इसमें से कोई भी ले सकते हैं, ड्राइविंग लाइसेंस भी आप ले सकते हैं। तीसरा, ठीक है, तीसरा जो है आपको टेंथ से लेके आपका डिप्लोमा वाले सीट पे है तो डिप्लोमा, अगर बीटेक वाले सीट पे है तो बीटेक, अगर बीएस वाले तो बीएस, यहाँ तक का सारा मार्कशीट आपके पास होना चाहिए, प्लस सर्टिफिकेट होना चाहिए। चौथा, अगर आप बिहार के रहने वाले हैं तो रेसिडेंशियल सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए। और पांचवा, अगर आप बिहार में अगर ओबीसी कैटेगरी से आते हैं, आरक्षण लेना है तो ओबीसी एनसीएल आपके पास होना चाहिए। दूसरा कि अगर आप एससी एसटी कैटेगरी से आते हैं तो आपके पास कास्ट सर्टिफिकेट होना चाहिए। चौथा, अगर आप ईडब्ल्यूएस हैं तो ईडब्ल्यूएस, अगर आपके पास इस दौरान मतलब 2022 में जो पास किया उसको तो एक साल मौका मिलेगा, कोई एक्सपीरियंस है किसी काम का तो वो भी आप लगा सकते हैं। इन सब का इन सब का दोस्तों आप एक सेट लिखा ना, आप दो सेट जेरोक्स करा लेना, दो सेट जेरोक्स करा के सब पे सेल्फ अटेस्टेड आपको करना है, सेल्फ अटेस्टेड करना है। और आप क्या कीजिएगा, दो पासपोर्ट साइज फोटो भी अपना रख लीजिएगा रिसेंट वाला, वहां पे जरूरत पड़ेगा, नहीं लिखा लेकिन जरूरत पड़ती है, ठीक है। ये सारा चीज ओरिजिनल के साथ साथ आपको ले जाना है। टोटल छः से सात डॉक्यूमेंट्स है मतलब, और मार्कशीट वगैरह मिला के दस पंद्रह हो जाएगा आपका। और सबका दो सेट सेल्फ अटेस्टेड कर लीजिएगा और दो फोटो आप रख लीजिएगा। इंटरव्यू समय पे चले जाइएगा, आठ सात दो हज़ार चौबीस को कहीं के भी आप ग्यारह बजे तक आप पहुंच जाइएगा वहाँ पे। यहाँ पे तस्गीर एहसान साहब ना, नाम दिया गया, उनका नंबर दिया गया है। कोई तरह का आपको दिक्कत होता है जानने में, एड्रेस जानने में या किसी डॉक्यूमेंट से, आप इस पर संपर्क कीजिएगा, वो आपको बताएंगे। नेट्स आईडी, हाँ एक चीज़ मैं भूल ही गया, आपको एक नेट्स आईडी भी बनाना है। नेट्स आईडी नेट्स के वेबसाइट पे आपको जाकर रजिस्टर करना होगा, वहाँ पे आपका फोटो भी मांगता है, अपलोड अपलोड करके आपको स्टूडेंट नेट्स आईडी मिलेगा, उसको प्रिंट कर लीजिएगा, वो भी लेके जाना है। वो नेट्स आईडी से वहाँ चेक करेंगे, वहाँ अपडेट होगा तभी आपको यहाँ पे आ, मिलेगा, ठीक है। इतनी सारी बातें हो गई। अब इसके बाद मैं बताता हूँ जो ऑफिशियल वेबसाइट है इनका, ऑफिशियल वेबसाइट पे अभी अपडेट नहीं हुआ है, मई का ही अपडेट किया हुआ है, आप खोल के देखिएगा, उसका लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। वहां पे सिर्फ मई 2024 तक ही अपडेट किया गया, छः का कोई अपडेट है ही नहीं, मतलब जून का कोई अपडेट नहीं है, जुलाई का कोई अपडेट नहीं है। तो एक बार वहां भी देख लीजिएगा, आप ऐसे नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। दूसरा कि जो भी इंपॉर्टेंट चीज़ है वो डिस्क्रिप्शन में दे रखी है मैंने। TELEGRAM CHANNEL जो हमारा है वहां पे भी आप संपर्क कर सकते हैं और कमेंट सेक्शन में मुझे बता सकते हैं अगर आपको कोई डॉक्यूमेंट या किसी तरह की चीज़ें चाहिए तो। जहां तक संभव हो सकता है एज मच एज पॉसिबल मैं आपकी हेल्प करने की कोशिश करूंगा, ठीक है। इसी तरह वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you very much.